आत्मानों शासन नामों किस गुरंथ में शरीर के साथ एक शण भी रहना आसान नहीं है यह अपनी यहाँ चर्चा चल रही थी कौन समझदार यहती है था हुगा जो इस शरीर के साथ खिशन मात्र भी रहना चाहेगा इसको बहुत सुन्दर उदारण देकर और सांगो पांग इसका दिवेशन किया गया कि ज्ञान ही एक मात्र ऐसा है जो इस जीव को इस शरीर के साथ में कुछ काल तक रहनी की बात बताता है ग्यान नहीं हो तो एकदम द्वेश वुद्धी से उदासीन हो करके इस देह का त्याग कर देए लेकिन ज्ञान होता है वो इस वताता है कि नहीं नहीं एकदम त्याग कर देना अची बात नहीं है शरीर शोड़ देना ठीक नहीं है क्योंकि यदि एग्रम आपने याथा शरीर शोड़ दिया तो मुसिवत हो सकती है इस तरह से किसी मित्र के विरोधी हो जाने पर बनने वाली परिस्ति को यहाँ उदारान बना करके प्रस्तित किया गया देखिए फिर परीशे है सेने की प्रेज़ना यहां से अपने अपनी बात का आगे बढ़ाते हैं इसी आशे का आगामी दो चन्नों में द्रश्तांत द्वारा द्रड करते हैं मने परीशे है सेने की प्रेज़ना देते हैं कि हमारे द्वारा परीशे है साहा जाना चाहिए परीशे है सेन करना यूग के है कोई बात नहीं परिशानी आई है शरीर के उपर आपती आई है परिशानी आई है तो तो आप शान्त भाव से, सहिल भाव से, इच्छा को रुखते हुए उसे बरदाश्ट करो एक सौथारे नमरगा शुलो के रहे, शिक्रिनी चाने तो यमरन मानो पिसुची रम मैं सोड़ ग्यम किमगा परमीर परेकार वश्ट है में समानी मुलाजी लग्शीनत तर आविनाप शुलो का शुलो के रहे, इसमिर मान छुबित भूपर गर ब्रह्मत दीन समान नहीं मिलाहार उने निर अंकलाए भी शाबंकार अतर वश्ट है जोद दरिस्टादार में जन्नी जिकार शुचार इसना संदर उडारन प्रसुच कर दिया यहाँ, एक्जम्पल दे दिया इन्होंने भवान रिशब देव का रिशब देव स्वामी के जीवन और घटना परिस्टि को एदि हम देखे हैं, तो हमारे को इस बात का अनुमान लग जाता है कि भाई हम तो सादारन व्यक्ति हैं, उन जैसे व्यक्तियों को ही, इतने पुन्यशालियों को ही, जब इस प्रकार के परिशे सहन करने पड़े, उन्हें ही जब करने पीछा नहीं छोड़ा, तो यह दिया हमारे उपर इस सरे के परिशे आते हैं, तो हम सोचेंगे हम तो नह संकर होने वाले इतने पुन्यशाली जीवों को भी, जब ऐसे परिशे सहन करने पड़ते हैं, तो फिर हमें परिशे क्यों नहीं सहन करने पड़ेंगे, क्यों नहीं सहन, जंपादारन व्यक्ति, निजकार्य वशाथ, यह क्या शब्द दिये हैं, त्रण कमान गिन, राज्य अधर देव, इसा कहें है उपर, उन्होंने राज्य और लक्ष्मी को त्याग कर, कब त्यागा और कैसे त्यागा और त्रण समान गिन, तिनके के समान, हमारे घर में कोई चिडिया जो है, बार-बार में तिनका लातर के कछ्षा करती हो, और कछ्रा पहलाती हो, तो हम उस त तिनके को कितना समाल के रखते हैं? तैंक देते हैं? आप समाल के नहीं रखते हैं? कोई भी नहीं रखता उसको. मनलब उस तिनकी की कोई कीमत नहीं है, उसे तुरंत ही फैंक दिया जाता है. यह कह रहे हैं, ऐसा गिनलिया राज्य और लक्षनी को, तिनके के समाल, और उपेक प्रियोजन नहीं कोई उसकी उप्योगी तो दिखाई नहीं दे रही है ऐसा जान करके रिशब्देव भगवान ने तुरंट उसे त्याग दिया और फिर क्या किया उसको त्याग करके कि तप करते कि तपश्चरण करना शुरूर किया ज्यान अवस्ता में बैठके हाथ पे हाथ धर करके मौन हो करके निर्मान ऐसा नहीं कि ऐसा तपश्चरण करने लगे तो अपने आप गया रहे मैं भी बहुत ऐसा क्योंकि एसा तप कौन करेगा रहे कुछ ऐसा थोड़ी ने त्यांसी ला चल ये कितना महान हूँ में ऐसा मान रखकर के नहीं मान छोड़ कर और जब आहर के लिए निकले तो खुबित हो पर घर भरमते दीन समान गर गर प्षिरते रहे दरवाजे दरवाजे के बार से निकलते रहे गले मौलनों बाजारों में रोजाना अपना समय वितीत करते रह जब शुबित होकर के दूसरे घरों में जाते हुए ब्रमन करते हुए दीन हीन होते हुए बिक्षा के लिए निकले हैं लेकिन निर्मान उनकी जो बिक्षा की रखती थी वो मान रहित रखती थी और फिर क्या हुआ रोजाना गुमते फिरते भी एक दिन दो दिन चार दिन चेह मेने निकल गए नहीं मिला आहार उन्हे आहार ही नहीं मिला उनको रिश्व देव को नहीं मिला आहार उन्हे अजिव निरांतराए बीता बहुकाल ऐसा नहीं है पढ़ने पढ़ने का फरक है आप रांते कैसा पढ़ रहे हैं इसको थोड़ा सा इधर से उधर पढ़ लो तो बात बदल जाती कौमा कहां लगेगा इधर की जगे इधर लगा दिया जाए तो क्या होगा नहीं मिला आहार उने निरंतराय बहुत काल बीच गया ऐसा तुड़ी में है अर्थ निरंतराय बीता बहुकाल ऐसा अर्थ नहीं है जो उनका बहुत लंबा काल निरंतराय अंतराय का मतलब तो बादा होना आहार नहीं मिलना और निरंतराय का मतलब आहार मिल जाना मिला निरंतराय होते हुए बहुत लंबा चाल बीत कहा है मने रोजाना आहार लेते रहे हुए ऐसा आरते है क्या ये जो निरंतराय है ये पहले लगेगा नहीं मिला आहार उन्हें निरंतराय मने उन्हें निरंतराय आहार नहीं मिला अंतराय उतरा बादा होती रहे, दिखन पढ़ते रहे, भीडी लेकर के निकले थे वह विडी नहीं मिली बीचा बहुत काल, इस तरह से बहुत लंबा काल बीच गया, उनको दिरन्तराय आहारी नहीं मिला, उनके आहारी की विडी ही नहीं मिली ये बात तो उनकी है जिनको गर्ब में आने के पहले से रखनों की वर्खात हो रही थी जिनके लिए ये बात तो उनकी है जिनके गर्ब में आने पर वो देव लो उतर करके आये थे ये बात उनकी है जिनका जन्म होने पर तीन लोग में अपार शांती का अन्वो हुआ था जिनको इंद्र एरावत हाती पर बैठा कर सुमेरू परवत के शिकर तक ले गए थे एक हजार आठ कल्शों से जिनका अपुख्यात देवों के मात्यम से जन्मावी शेफ हुआ था यह उनकी बात है उन पुन्नेशालियों की बात कर रहे हैं जिनके लिए भूजन की व्योस्ता देव गती से देव लोग से हुआ करती थी उन पुन्नेशालियों की बात करते हैं जिनके लिए कपड़े लगते स्वर्गते आते थे उन पुन्नेशालियों की बात करते हैं जो दूल मिट्टी में खेलते नहीं थे और जिनके साथ में खेलने के लिए स्वर्ग के देव आसपास में गूनते थे देवों के साथ में ज पारे नगर को आहर करना और भूजन करना सिखाया अन्न उपजा करके और उसे ही अन्न नहीं मिला जर्वा उससे पहले भूग भूवी की व्यवस्ता थी मांगने से मिल्या करता था और तीसरे गाल के अंते में जब भूग भूमी की व्यवस्ता तमापत हुई लोगों को अनाच कम पढ़ने लगा भूजन नहीं मिलने लगा भूग से आपुलिस व्यवस्त रहने लगे ऐसी परिस्तिती में ऐसे समय में जिसने सारे जगत के जीवों के भूजन की व्यवस्ता का प्रवंद करवाया आज ये दिन देखना पढ़ रहा है ये उनको भूजन के लाले पढ़ रहे अब क्या कहें देख वाग उन्पुन्य जालियों की बात कर रहा हूं है ऐसे राजा ये कह रहे हैं निरंटराय नहीं मिला योग नहीं था ऐसा आहार निरंट करने का योग नहीं मिला उस जाती का पुन्य योग नहीं था उस जाती का पुन्योदय नहीं था इतना पुन्योदय थो था उनका कि देव लोग ये जेकार कर रहे हैं देखो आप अभी सुनिए घरव में आये तब थे जनम हुआ तब थे जीवन भर तैयो करते रहे खान पान आप आज अधी खी कि व्योन आजी का कि प्रश्रा जिक्रा भूलत से रहे अफ़र दिक्षाली तब भी देवतर करके आये थे मनलब मुनी बनने तक जनम से लेकर के और जनम के पहले से लेकर के तिरांसी लात पूर्व तक देव लोग साथ ने है जिस इंद्र का सिंगातन चुटी-चुटी दी बात पे कंपायमान हो जाता अठा आज वो कहां जाकर के सुग गया उसे विकल्प नहीं आ रहा है अधिक्षा के लेले इन्होंने सब जाकर के सुगए देवों को निद्रा नहीं आती पता है आपको देवों के देवों को नीन नहीं आती ऐसी वे वस्ता होती है सोते ही नहीं है वे नार्की भी नहीं सोते और देव भी नहीं सोते पग्यों नहीं सोते कैसे नहीं सोते कि भोजु पीछे तर्क दीये थे न हो यह बात यहाँ इस बात में भी लगा ले लेना धेंव लोगों को भूगों में नींद नहीं आती और नारकियों को लड़ाई जगडे से नींद नहीं आती अपने ये बात के संदर में देखी थी ज्यान आप लोग ने पांसाद दिन पहले ता आई थी ये बात सैयम माने मनश्य गती नहीं है एक मात्र तब संबव है मनश्य गती के जीवी तब कर सकते है कि बाकी तीन गतीयों के क्यों नहीं कर सकते कि देवों को भूगों से फुर्सक नहीं है नार्कियों को लड़ाई जगड़े से फुर्सक नहीं है और सिर्यन चिलती के जीव विवेक रही थे इसलिए मनश्यों को याउसर है वोई बात या लगा ले देव लोग सोते तो नहीं है फिर भी मानों सो गए हो उनको भी आहार नहीं मिला ऐसे पुन्नेशालियों को भी मनें मिश्टेक कहां हुई है कोई व्यक्ती अपने कोई टिपिन सेंटर बांध रखाओ और रोजाना भोजनाले से अपने पास में टिपिन आजाता हो डेली व्यवता और भोजनाले में जो लोग काम करते हैं एक एक व्यक्ती बहुत बुद्धी पूर्वा ज्यान रखकर पाफदानी पूर्वा दोनों टाइम हमारे भोजन की व्यवस्ता करता हूँ और बहुत लंबा काल भीत गया और कभी हमारे को विकल्ब भी नहीं आया कि हम जाकर के कहें और अपने हाप ही हमारे लिए अच्छे अच्छे बुजन की व्यवस्ता हो जाती थी एकदमी क्या हुआ ति बुजन आना बंद हो गया एकदमी क्या हो गया था क्या लग नहीं सकते बोलो लग नहीं सकते सारे के सारे एक साथी ये क्या होगी व्यवस्ता 23 लाख पूर में इतने लंबे काल तक दिकल्पी नहीं आया उनको और आगे से आगे मोजन की वैवता होती रहती थी अब क्या हो गया हाराना बंद हो गया ये के रहे हैं घर-घर फिरते रहें दशा देखो आप उनकी रोज़ा ना जाते रहें ऐती बात नहीं कि भूख नहीं ही होती ही तो उठकर के जाते है क्यों है शे मैंने सब नहीं लगी तब तक तो नहीं उठे थे अब लगी तो ऐसी लगी रोज जाना पड़ रहा है रोज जा रहे हैं और रोज जाना जा रहे हैं तो ऐसा थोड़ी नहीं कि एक दुकान पर जाकर के आ रहे हैं पूरे नगर में चक्कर लगा रहे हैं नहीं बैटी वेवस्ता लॉट कर गया ले क्या करें भी दूसरे दिन फिर निकले तीसरे दिन फिर निकले वह लोग कितने दिन निकल गए यह पौने दोसो दोसो दिन आप सोचो कितना लंबा काल है ऐसा दोड़ी दो लगाते हैं तो मुनी भूमी का कि योग यह नहीं है वो कारिए एक रहे नहीं मिला हार उन्हें निरंतर आए वीता बहुकाल बहुत लंबा काल बीच गया अते है इसलिए उन्हें देखकर आज मेरे कोई भूजन नहीं मिला जी परेशन का इक होता है उन्ज अधे परेशे क्यों नहीं सहे तादारण जन हमको बड़े आदमी होगे गया तो आदर आदमी है सादारण जन परेशे क्यों नहीं सहे किस लिए निज कार्य वश्यात अपने कारी की सिद्धी के लिए यदि कज़ाचित परेशे सहने का प्रसंद बने और परेशे सहना पड़े तो क्यों नहीं सहे ये बात यहाँ इसमूल स्लोक में कही है अपने इसका अर्थ नीचे पढ़ते हैं देखिए शिरी आदिनाद भगवान समस्त सामराज्य को त्रणवत छोड़ कर सब करते हुए मान रहित भूके रहकर दीन के समान भोजनार्थी होकर बहुत काल तक भोजन नहीं मिलने पर दू लूंते रहे किया किया कांसे आगे है सब्सक्राइब लूंते रहे लाज यहीं तरह किया यह लगता है कुछ प्रिंटिंग मिश्टिक से रह गया है अगल कर चुके हैं यह बात आदिनाद भगवान अवास्ता में भगवान आदिनाद की बात नहीं राजा रिशब्देव क तरणवत क्या छोड़ा, शांतिनाथ, कुंतनाथ, अरनाथ जैसों ने, चक्रवर्तियों जैसे ने विभूति शटखंड की है, हे शांति जिन स्तरण सम्तजी ली शरण एक जिनन्द की ऐसी पंक्तिया है, जो चुबिस तरसंकर इसकुति वंदना जो लिखी है, जिन अंदर व शरण करों की इस्तुति करते हुए, उनकी बंदना लिखते हुए, जैसे शांति जिन स्तरण सम्तजी शैखर्ल की विभूति को तिनके के स्याल दिया, फुरिशार्तियों का ऐसा काम होता है, ये विचार नहीं करते, अरे नहीं नहीं, आप व्यवस्ता तो करनी पड़ेगी कि मैं समालता साब मैं नहीं समाल हुआ तो कौन समालेगा, दूसरे ही व्यवस्ता तो जरूरी है, ऐसे कैसे सब लोगों को बिल्कुल शोड़ करके चले जाएं, अजर जूल में, विचे कोई समझधारी का काम तोड़ी में, कोई भी व्यक्ति, कोई काम समाल रहा होता है, त तो वो लोग क्या जवाद देते हैं, वो कहते हैं, यहाँ साथ छोड़ को देवें, बस थोड़ा से दुकान समालने लाइक हो जाए, बेटर, फिर अपने को तो तो जानते हो, आप सब शुरूती वेरागी प्रकृटी के में, अपने को तो छोड़ना है, लेकिन बस कब तक जब तक यह सोड़ा सा समाल ने ले ले, जब तक यह समालने लाइक नहीं हो जाए, बोलो बो समाल ले ना तब तो छोड़ देगा न, पुरिशार्थी लोग जो होते हैं, जिनके रिज़े में वेरागी और तैयम की उत्करश्च भावना होती है, और अंदर ते वेरागी व सामर से उनके बच्चे पोतों में कभी नहीं होती है, चक्रवर्ती के बच्चे नियम से चक्रवर्ती नहीं होते हैं, ऐसा नियम है, यह व्यवस्ता ही ऐसी है, माने जिस छेखंड के राजा अधिपती वे चक्रवर्ती थे भरत चक्रवर्ती, उस छेखंड को सवालने के साम लेकिन राज्य नहीं समाल सकते सबकी अपनी अपनी उस प्रकार की यूगेता होती उलजाती का अपनी होता है एक रहें तिनके के समान त्याग देते हैं उसको जब अंदर में वेरा के वहाव जागरत होता है तप करते हैं मान को छोड़ देते हैं भूके रहते हैं और दीन के समान भोजन अर्थी होकर के भोजन के अर्थी होकर के भोजन चाहिए और कुछ नहीं चाहिए अब भोजन कोई देवे नहीं हमारे नगर के राजा अब किसी को दिमाग में यही बात नहीं आई कि भोजन के ल तो रोटी डालने में राच्छी चीज लाओ मेंगें, तोना चांदी लाओ इनके लिए, तोने चांदी की जरूरत है, बलो, जहां रोटी की जरूरत हो, तोना चांदी क्या काम आएगा, दो रोटी नतीब नहीं होती, देखो आप बिलावड़ों ले भागयों, बलो, हरी गा दश्या होती है, नगर के राजाओं की दश्या हो जाती है, समय बहुत भलवान है भई, समय जब फिरता है, तो दश्या बिल्गल बिकश हो जाती है, किती की नहीं चलती समय के आगे, काल सिंग ने म्रवचेतन को घेरा, बहुवन में, किसने किसने घेरा, कौन ते शेर में, काल ने, समय जब आजाता है, तो ये समय के चक्कर में, अच्छे अच्छे आजाते हैं, समय के फिर में, जितने पुन्नेशाली लोग होते हैं, जितने प्रसिद्धी प्राप्त लोग होते हैं, जितने बड़े लोग होते हैं, समझे आप, जिनका पुन्ने का योग विशेश है, जिनके ये श्कीरती बहुत बलवान हैं, जो किसी प्रतिष्टा को लिए हुए हैं जो समाज में बहुत अधिक हैं समाज में देश में जिनका नाम है उनके साथ में अपयश्कीर्थी भी बहुत ज्यादा चलती है ये यश्कीर्थी और अपयश्कीर्थी का ऐसा योग है सहिज कोई व्यक्ति ऐसा सोचे कि सिर्फ यश्कीर्थ का ही उदे आये अपने और अपयश कीर्थी का उदे नय आये सहती बात तंबव नहीं है जिस जो जितने ज्यादा यश्श कीर्थी के उदे वाले लोग होते हैं उनका अपयश भी उतना ही मात्रा में होता है अब देख लीजिए मुझे कोई ऐसा यक्ती बतलाई है जिसके यश्श प्रतिष्ट और सम्मान जगत में बहुत हो और जिसका अपमान बिलकुल नहीं हुआ हो जिसका अपमान करने वाले लोग लोग पुतले बुग जाते हैं दो मिनेट में एक इस्टेटमेंट तोड़ा सा दुनिया देश जो उनको आत्मान पे शावान पे शड़ा रखा था तो यह को जो बड़े बड़े कोई से भी वापुषी हों कितने भी बड़े व्यक्ति हों एक पूरा देश जिनका जिनकी जय जय कार लगाता हो हज्यारू लोग जिनकी बातें सुनते हों कोई भी हो जह मैं सब की बात कर रहा हूँ आप नीचे से नीचे इस तरफ के जक्ति से लेकर के ऊपर परके सब जक्तियों की बात समझ लीजिए आप अपने समाज के किसी भी जक्ति की बात समझ लीजिए जो समाज के नेता बने फिरते हैं उन लोगों का भी अपमान अप्याश करने वाल कि बाद समझ लीजिए आप उनकी भी निंदा अपमान करने वाले सब क्योंकि यशत कीरती है ना एक्षण में क्या होता है जो यक्ति जितना ज्यादा फिरमस होता है उस व्यक्ति के लिए हर कदम रखना इतना ज्यादा सावधानी पूरवफ होता है क्यों आप यही चोड़ा वो नहीं कर सकते अब बोर को डिल्घे रभाड़ने चीजक्ति के सितित्थे होती है हमें उस इस्तिती में आनंद तो आता है उनको किसंग्तों अपने को लोर्ग दुनिया जानेगे में लेकर हुख है तुम जानते नहीं हो तो उनकी अलक मजबूरिया हुआ करती हैं उनकी पढर्चानियां है उनकी प्रोब Randy's a precies क्षा जा कुछ हुआं एक दुमतिय नहीं एक पहुता है फिर जाता है यूरा चंगा तो आज आप किसी को भी कह देते हैं कुछ भी बात क्या लोगों के बीच में खड़े उकर बोल देते हैं फिर आपका एक एक शब्द वह अकभार के हेडलाइंस बन जाता है अब बोल नहीं सकते हैं हम ये कह रहे हैं यहिशक कीरती और अफियशक कीरती हमने जो बात कही अब यही बात अब लगा लीजिए आप तिर्थंग करों यहिशं के संदर हों में शुरौर देको तिर्थंग करों का पुने का उदे कहां तीन लोग के नात होने वाले हैं और पर खारा है उनके उपर एसे उदेगे उदे कितना वल्वान है किस की चलती webinar की आगए पार्षणात की नहीं चली रिश्ब देव की उपर ये उक्सर की है और किया कहए इसे उप्सर को परीशे को बॉर खर्म का उदे को पाप कर्म का उधे को पुल मिला करें एक शब्द मेरी अपन कहें तो पाप का ही उधे है कि रोजाना चख्था लगा रहे हैं और आर की बिजी नहीं बिलती है अब कोई मुझा यह बात के हार देना नहीं जानते हो तुम आर की विवस्ता नहीं हो सकती है उतने पुन्ने चाल नहीं पर देनी पड़ेगा चे परेंक पुए लगर्ती धी नहीं करने करना पड़ेगा बूँके रहकर नीचे पढ़िए पंतो अनुवत भूप्र दीन के समान कोजनार्थी बोजन प्राप्त करने का इच्छोप बोजन आर्थी तो नहीं आर्थी की चर्चा की थी एक दिन दिन पहले ज्यान आर्थी दिक्षार्थी बोजन आर्थी बोजन की आर्थी उठी उठी लिए बोजन के इच्छोप हैं बोजन चाहते हैं बोजन आर्थी हुकर बहुत काल त जाते तो भी क्या मिलता, कौन जानता था आर की विदी, अते है केवल अपने कारे के लिए अन्य के द्वारा दिये वे परीशह सहना योग्य है औरों के लिए नहीं, देखो ये बात क्या कहना चाहरे हैं, आप कुछ जो परेशानी हो रही है और जिस परीशह को आप सहन कर रह जिस व्यक्ति को मान लीजे, एक लाग उनके तंखा मिलती है और वो व्यक्ति ये बात कहता है, अरे बहुत काम रहता है, बहुत टेंशन रहती है, आपान काम थोड़ी ने है, अरे बुलेव राट को, आज ही राट को भी फोन बच जाता है, क्या करें, बहुत का फोन आज है, तो हमारे बुट करके जाना पड़ता है, इतना इतना काम रहता है, राट को सुबह की खबर है, लेकिन राट का बुटी है, इस बात का हमारे को ठिकाना नहीं है, हमारी परेशानी है, आम ही जानते हैं, तो देखो, उसको क्या कहते हैं, यहां जैसी बात लगी, यह समझ मिल रहेते ना क्यों रहे थाई क्यों नहीं रहे आपको जो मिल रहे हो ऊत्रा के जो काम करना पड़ेगाई इस इस में क्या है पैसे एसी बात की करके गर्म गर्म जमीन पर पाउं रखतर के दिए पता लगे वाइसा नीचे से चाले हो जाते हैं आसान काम तोड़ी मैं वाइसा चाहिए कि आपको प्रतिफ़न में आपको मुक्ष मिलेगा आपको कि आपको पिसे और के लिए निंगर रही है कुझ के लिए कर रहे हो हैं अंगोष सुछी क मैं कमपनी के लिए अपने आपके लिए कर रहा है को तुझे तेरा प्रतिफर मिल रहा है क्या है और जो ऐसे कंपनीं के लिए करते हुए देखे जाते हैं ना आपको चार-चे मेने के अंदर कंपनियां बदलते हुए दिखते हैं लोग आए अज एक्टी में कर रहा है और कल उस गेंट में चला गया और परसों तीसरे में चला गया और आज उसके अंदर आफ़र मिला तो इ और दूसरी कंपनी में कर लिए उसके लिए कि अुट क्या होगा तो कोई प्यक्ति आता है तो पेली यह बात किछे हैं इसके बात कर रहे हो है और कल ने एक झालिवाद कर लिए कर ओंगे रूजिं सभी तुमारे सम्से कर दो दूसरा बढ़ा मिला तो फिल जाओंगे ऐसा ह कि कि अपने कारिये तकलीव कि तकलीव कौन सा तकलीव कों से संकट की बात कर रहे हो आप कों से परीशे की बात कर रहे हो यह किसी और के लिए कि यह किवल अपने कारिय के लिए अपने कारिया के लिए ध मय अपने कारिय और उनके लिए नहीं नहीं हुआया अपने लिए सैयन कर glare रहा है ये अपने हिल्ए सैन करना पड़़ा है किसी और के लिए किसी और का बला नहीं होगा देखिए आपके बावार्प मढ़के निपनाते हैं अपर इसको जो अपना कारिया सद्ध करना चाहता है वह थोड़ा बहुत खश्ट सेकर भी अपने कारिया की सिद्धी अवश्य करता है अब बलो यह से केसी बात करें एसी बात कहते हैं शूटर मजी साह ओर यह आचारे देव बिल्कुल प्रैक्टिकल बात है हर व्यक्ति को बहुत आसानी से बात समुझ में आजाय जाने यह हैं कोई बात आती नहीं एज रही हैम तो कफिर वन शिदी करना चाहता कि और फार परिंज्ट से कभी नीचे नहीं उत्रा हो जाता ही नहीं परिंटिती बन गई है कि उसको बस में भी तरके खाते हों चलना पड़िए पूमने तो गेसे वहां पहुंचना आए मेरे को मने देखरो आप तो कष्ट क्यों तहरा है काम के लिए अपने काम के लिए अपने प्रयोजन की सिद्धी के लिए यह व्यक्ति कष्ट सहे करके भी कारे करता है किष्ट इस सद्ट हो रहा है किष्टी परेशानी होरी गहते हैं कि परेशान के हैं कि एक्वायर बटा थो परेशान दुट में निवक्त परेशान इतने हुते हैं कि उसके retired लिखता है किसलिए और नहीं नहीं दर्द कर रहे हैं कौनता दर्द अभी तो बात मत करो और जो बीच में फर्चा लेकर करें आते हैं नो साइन कराने के लिए वह भी अपने वाफ़त लगती है कि एक आज मिनट जो भी खराब होता है उसने भी हमारे को लगता है कि क्यों कोई देखने के लिए आजया है हमारी कॉपी को उठाकर के लिए क्यों टाइम लेश्क नहीं कि यह चुड़ो लिखने वहारे को दिखना बाक्षिया वारे को मैंने देखो कैसा लगता है अपने दारे के सिद्धी के लिए कर्श्ट भी होता है तो कष्ट को नहीं गिंता लाइट चले जाएं उस पसीड़िना चपटफ गिर रहा हो हैं बहुत तेज प्यात लगरी है लेकिन तो भी नहीं प्रजूरा रहे जाएगा प्रशन चुट जाएगा अभी तो तीनी प्रशन होएं दो और तरने बाकी हैं कैसा लगता है रिमाग में बहुत कुराणी बातें होगी आप लोगों के लिए जो अपना कारिये सिद्ध करना चाहता है अनुभुद्ध तो तमकिये शिद्ध परिशित अनुभुद्ध बाते जो अपना कारिये सिद्ध करना चाहता है तो थोड़ा बहुत कष्ट सेहकर भी अपने कारिये की सिद्धी अवश्य करता है जैसे रिशब नाथ ने समत्राज् और जरूरी काम हो और कोई साथ नहीं हो तो दो पांच किलोमेटर पैदल भी चलता है बोलो अपने कारिये की सिद्धी के लिए कष्ट सहना पड़े तो भी सेता है और रिशब देव ने क्या किया समस्त्राज्य का क्या किया फिर भोजन का अंतराय होने पर उसके लिए दीनों के समान दूसरों के घरगर फिरे अंतराय होने पर मतलब देखो अंतराय कारती है नहीं भोजन ग्रेन करना शुरू किया और बीच में बाजा पड़ी हो उसका नाम अंतराय नहीं है बोई यह नहीं मिला यही तो अंतराए हुगा, जो काम हम क्याते थे उस काम मैं अंतराल पढ़ गया, गाप पढ़ गया, उसका नाम हैं अंतराएt अते हैं अपने काजी की सिद्धी के लिए ऐसे महापुरुशों ने भी यह काजी किया तो इसमें औरों को क्या लग जाए औरों को नहीं गाँ हम तो क्या घर घर जाके मांगीगी जी बात रह गई क्यों हमने आज तक किसी के आगे हाथ नहीं पहला है तक हम दो भी रोटे के लिए दूसरों के घर जाए इसमें लगज्जा वाली बात नहीं इसमें शरम वाली बात नहीं मेरा भी मानी हो करके मैं वहाँ जाता है तो सब्हमता से किसे हो जाएंगी उनकोई इसके बेना कारे की सब्धिश नहीं रेशब देव को ही उसके बिना कारिय के सिद्धी नहीं हुआ सुगंता से कारिय के सिद्धी नहीं हुई तो अन्य लोगों को पाधरन लोगों को ये सुगंता से कारिय के सिद्धी कहते हो जाएगी जो लोग तपस्या करना चाहते हैं, उसके संदर्ब में भी कह रहे हैं, और जो लोग तपस्या करना चाहते हैं, उसके संदर्ब में भी कह रहे हैं, यह बात उनके संदर्ब में भी लागू होती हैं, जो यक्ति तपस्या करना चाहते हैं, जो यक्ति वैरागे भावना से यु सब्सक्राइब करना चाहिए लेकिन किसके लिए जो कारिये की सिद्धी चाहते हो उनके लिए अब यदि आप इस परीशे से घबराते हो कश्टा से घबराते हो इसका मतलब यह काम नहीं चाहते हो क्या आप इस परीशानी से घबरारे इसकार थी है कोई व्यक्ति किसी कारियों को करने में बहाने बना रहा है इसका मतलब यह तुछाता ही नहीं चाहता है क्योंकि जहां चाह उर्थी है परीशानी है कोई माहिना नहीं रखती है ऐसे ऐसे चाहने वाले तक देखे जाते हैं पिताजी घरते निकाल देवे लेकिन तो भी शादी करूँगा तो इसी से करूँगा कि कोई बात में निकाल दो मौट की किमत पर भी मरने की किमत पर भी जो काम करने की एक और ठानी है वो काम करते ही है तो जहां चाह उती है मड़ी को ने गिंता हुआ निश्य स्रूपत तेरे कारी के सिती होगी ही होगी विजी का बिलात अलंगे है जो अभी अपने उदे की सरचाएं की थी उस 시कारा की बाते है यहां नीचे शंद में करने वाले हैं, अपने इस पकरण को कल आगे बराएंगे, बहुत माजमी बहुत सुन्दर शंद है, बहुत सुन्दर चर्चा हैं की है, शेश चर्चा अपन कल करते हैं पादक रड़ी से लोणां, सारें जक्षने नोड़ी इस पत्रचा है 11、 12 ऐर शंदर चर्चाँ अओन्दर शंदर हैं तेरी उतारे आरे सीमा तेरो नाम जर्चे ज्याने की जोची तुही जगाती ज्याने की जोची तुही जगाती भक्तों भग्वान तुही जगाती भक्तों भग्वान तुही जगाती अम्रत जिलाती मारत जिखाती आपर दिलाती मारत जिखाती ते दो नाम जान्ये आपर दिलाती मां जिल्मानी ते ओनाम तारिक अपने जान्ये आपर दिल्मानी तारिक अपर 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 दिल्मानी तारिक कि मां जीवन की नहीं आपको दूतार की मां के लो नाम जन्य, के लो नाम जन्य, मां जिन वाली के लो नाम, सारे जब में जन्य, के ले समन्य, मां जन्य, के ले समन्य, मां जन्य, के ले समन्य, मां जन्य, के ले समन्य, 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 के ले समन् इश्वर की गर को तेरे बुजा के चंद है, तेरे बुजा के चंद है, माते मेर्मानी के रोना, सारे जर्भने नांचिना, सुनने संसार काहत भिचिलो, सुनने संसार काहत भिचिलो, सुनने सियायत का मंगर दिलतो, सुनने सियायत का मंगर दिलतो, तुमको नमच ए, तुमको नमच ए, तुमको नमच ए, तुमको नमच ए, तेरो नाम दंच ए, मादी में वाली तेलो नाम सारे जत में दन्या मादी में वाली तेलो नाम सारे जत में दन्या आपनी एक आंदे तो चलो आखों शो आई मासां प्रिमातूं तादे जेंगों तादे जेंगों तादे जेंगों तादे जेंगों तादे जेसी तो आपनी आपनी फौन अबस्टनु खारे जे जाए है ये है जे लाओ लाओ खिर है कirse रğ मेंगों तादे जे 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 बना मेंगों खार भी खालो खोड़िया जे हैं तो आपना स्कार भी है झाल झाल